काशीगांव पुलिस स्टेशन विभाग को दो अलग अलग मामलों में सफलता हासिल हुई। बीते दिन काशीगांव पुलिस कर्मचारी को सूचना मिली कि एक व्यक्ति हथियार जैसे पिस्तौल का सौदा करने हाईवे पर फाउंटेन होटल के पास आने वाला है। पुलिस विभाग ने जाल बिछाकर पहले तो आए हुए सौदागर से जांच परख की और उसके बाद उसे गिरफ्तार कर उसके पास से एक देसी पिस्तौल और एक जीवित कारतूस बरामद किया है। आरोपी का नाम शिवकुमार जयराम पासवान बताया जा रहा है। वह मूलतः uttarpradesh के कानपुर का रहवासी है। शुरुआती जांच में आरोपी ने मुंबई अपने मित्र अंकित के साथ मिलकर पिस्तौल का सौदा करने की बात कबूल की है। आइए आपको दिखाते हैं डीसीपी प्रकाश गायकवाड़ ने पूरे मामले पर क्या जानकारी दी।
काशीगांव पुलिस स्टेशन की एरिया में पुलिस कांस्टेबल मंगेश रक्षे इनको इन्फॉर्मेशन मिली थी कि एक वेपन बिक्री के लिए आ रहा है। तो वही इन्फॉर्मेशन पे पुलिस ने वहाँ पे उसको रंगे हाथ पकड़ा। उसके पास से हमें एक फायर आर्म और एक राउंड ऐसा मुद्देमाल जो है बरामद हुआ है। इसमें आरोपी को अरेस्ट किया गया है और उसको 6 अगस्त तक पुलिस कस्टडी मिली है। उसने ये जो वेपन है फतेहपुर uttarpradesh से गोलू कुमार करके आरोपी है उससे लाया था, तो अभी उसके हम ढूंढ रहे हैं। यहाँ पे जो जिसके पास बेचने वाला था उसका भी नाम सामने आया है, अभी उसका भी इन्वेस्टिगेशन चल रहा है। अभी तक तो उसका कोई रिकॉर्ड मिला नहीं, लेकिन अभी हम यूपी पुलिस से भी उसकी मालूमात ले रहे हैं।
बीते दिन काशीगांव पुलिस स्टेशन की हद में दो अलग अलग चार पहिया वाहन चोरी होने की घटना सामने आई। शिकायतकर्ता विष्णु विट्ठल राव फड़, जो जीसीसी क्लब हाटकेश परिसर के रहवासी हैं, उन्होंने पुलिस विभाग को जानकारी दी कि उनकी वैगनार गाड़ी सोसाइटी के बाहर चार दिन से खड़ी थी, जो अचानक से गायब हो गई है। वहीं दूसरे शिकायतकर्ता चंद्रकांत सदाशिव धागड़ की मारुति सुजुकी वैगनार कार, जो सेंट जेवियर्स हाई स्कूल के पास स्थित न्यू ग्रीन वुड कॉम्प्लेक्स में खड़ी थी, वहां से तीन अप्रैल को गायब हो गई थी। वरिष्ठ पुलिस निरीक्षक राहुल पाटिल ने इस मामले को गंभीरता से लेते हुए जांच की जिम्मेदारी पुलिस उपनिरीक्षक अभिजीत लांडे को दी। अभिजीत लांडे और उनकी टीम ने मिलकर लगभग 100 से अधिक सीसीटीवी कैमरे जांच करते हुए 10 दिनों तक मुंबई से सटे कई शहर में आरोपी की तलाश किया और आखिरकार आरोपी को गोवंडी के शिवाजी नगर से गिरफ्तार करने में सफलता हासिल किया। आरोपी का नाम अहमद अली शेख है। पुलिस की शुरुआती जांच में पता चला है कि आरोपी अहमद अली शेख पर पहले से भी चोरी के कई मामले दर्ज हैं। फिलहाल पुलिस आरोपी के साथीदार बबलू शेख की तलाश में जुट गई। आइए आपको दिखाते हैं इस मामले पर डीसीपी प्रकाश गायकवाड़ ने क्या जानकारी दी।
काशीगांव पुलिस स्टेशन में एक सौ इक्यासी ऑब्लिक चौबीस, एक सौ चौरासी ऑब्लिक चौबीस ऐसे दो ऑफेंसेस कार चोरी के रजिस्टर थे। ये, ये इसके इन्वेस्टिगेशन में लगभग सौ से ज़्यादा सीसीटीवी कैमरे के फुटेज हमने खंगाले। उसके बाद हमें एक जो आरोपी है अहमद नियत अली शेख, इसको हमने गोवंडी से अरेस्ट किया और इन्वेस्टिगेशन में उसके ऊपर और भी दो गुने मीरा रोड के भी एक कार और एक मुंबई की, ऐसे चार कार जो है हमने बरामद की है और आगे का इन्वेस्टिगेशन चल रहा है। चोरी हुई कार का आइडेंटिटी छुपाने के लिए जो स्क्रैप हुई कार है उसके नंबर प्लेट ये यूज़ करते थे, कलर चेंज करते थे और बाहर मार्केट में जो है उसको बेच देते थे। और उसके साथीदार है उसमें उसको मदद करने के लिए, तो उनको भी हम ढूंढ रहे हैं।